हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। सरकारी स्कूल शिक्षक भर्ती का एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है, जहां CTET या बिना TET के भी आप आवेदन कर सकते हैं। आयु यहां पर 18 से लेकर अधिकतम जो है 65 वर्ष रखी गई है। एप्लीकेशन के लिए कोई फीस नहीं लग रही है। सैलरी जो है 30,000 जो है यहाँ पर आप लोगों को अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग सैलरी है। सबसे पहले जो है हम सब्जेक्ट देख लेते हैं, कौन से सब्जेक्ट की किस पोस्ट में vacancy आई है। नेम ऑफ पोस्ट यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन है और यहाँ पर मैक्सिमम सैलरी पर मंथ है। सबसे पहले पोस्ट देखें, पीजीटी में पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स में biology, physics, chemistry, mathematics, English, commerce, economics की vacancy है। क्वालिफिकेशन कहा है कि पोस्ट ग्रेजुएट मास्टर डिग्री आपकी सब्जेक्ट में होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ में, और साथ में जो है बीएड complete होना चाहिए। सैलरी यहाँ पर जो है अगर नॉर्मल स्टेशन रहते हैं तो 25,000 सैलरी रहेगी, अगर हार्ड स्टेशन रहते हैं तो 30,000 यहाँ पर सैलरी रहती है। ठीक है, नेक्स्ट जो है टीजीटी में ओडिया की vacancy है, इंग्लिश की, साइंस की, मैथमेटिक्स की, एसएसटी, हिंदी एंड संस्कृत। तो टीजीटी के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहेंगे तो ग्रेजुएशन आपका सब्जेक्ट में, यानी आपने ये सब्जेक्ट ग्रेजुएशन में तीनों साल पढ़ा हो, 50% मार्क्स आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए और साथ में बीएड मांगा गया है। किसी भी राज्य का TET या फिर CTET, यहाँ कुछ भी नहीं मांगा गया है। ठीक है, केवल बीएड होना चाहिए। टीजीटी के लिए जो है नॉर्मल स्टेशंस जो रहेंगे वहां 20,000 रहेगी सैलरी और हार्ड स्टेशंस में 25,000 रहेगी। नॉर्मल स्टेशन या हार्ड स्टेशंस क्या रहते हैं? जैसे हार्ड स्टेशंस की अगर हम कहें, जैसे जम्मू कश्मीर है, लद्दाख है, सिक्किम है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश है, ये हार्ड स्टेशंस के अंतर्गत आएंगे। नॉर्मल स्टेशंस क्या रहेंगे, जैसे उत्तर प्रदेश है, rajasthan है, हरियाणा है, इस तरीके से। For application form and detail guidelines visit main website पर आपको जाना होगा। Application form and detail guidelines के लिए ये जो है नोटिफिकेशन है complete यहाँ पर, और थोड़ा सा नीचे आएंगे आप तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर चलते हैं। आप लोगों को क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए, विज्ञापन देखने के लिए निःशुल्क आवेदन करना रहेगा। ये मैंने आप लोगों को थंबनेल में बता दिया है। देवघर की मेन वेबसाइट पर आएंगे, यहाँ नोटिस पर आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद ये आपको नजर आएगा चार सेक्शन, पांच सेक्शन नजर आएंगे। रिक्रूटमेंट सेक्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे और सेकंड नंबर पर आपको दिखाई देगा इम्पैनलमेंट ऑफ कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर। संविदा के आधार पर जो है ये vacancy रहेगी। फिक्स्ड सैलरी जहां पर रहेगी। अगर आप अच्छा वर्क करते हैं तो रेगुलर भी जो है यहाँ पर बने रह सकते हैं। 7 मार्च 2024 से आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। 23 मार्च 2024 last date रहेगी। यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है इस तरीके से नोटिफिकेशन आपके सामने आ जाएगा। थोड़ा सा नीचे आप देखेंगे तो एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। एड्रेस क्या रहेगा, तो यहाँ एड्रेस आपको देखना है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं 65 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं।
Nodal principal O A V Budhpal at Budhpal post office Sarpal district Deogarh Odisha, pin code number है ये ये पूरा एड्रेस रहेगा। रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट करना होगा, कोई फीस नहीं है, निःशुल्क आवेदन है। किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं ये जरूर लिखेंगे, ठीक है। तो पीजीटी और टीजीटी की ही vacancy है, पीआरटी की नहीं है। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहेंगे, बाहरी राज्य के कैंडिडेट आज ही आवेदन करना होगा तो ही समय पर जो है आप लोगों का फॉर्म पहुंच पाएगा, क्योंकि 23 मार्च last date है और आपके पास जो है आगे के तीन दिन रहते हैं आवेदन करने के लिए। तो और भी जो है vacancy जैसे ही आती है अदर स्टेट की, शिक्षक भर्ती के नोटिफिकेशन जैसे ही जारी होते हैं, चाहे वह आप लोगों तक समय पर सूचना पहुंचाई जाएगी। Thank you.